किसी भी कंपनी के balance sheet को थ्री पार्ट्स में बांटा जा सकता है। पहला है incom statement, दूसरा है balance sheet और तीसरा है कैश फ्लो। हम शुरू करेंगे सबसे पहले incom statement से। अगर कोई जॉब करता है तो जैसे उसका इनकम होता है और उसके घर के खर्चे होते हैं और उसके बाद जो उसके पास पैसा बचता है उसका वो नेट इनकम होता है या नेट सेविंग होती है। उसी तरह से किसी भी कंपनी का जो नेट रेवेन्यू होता है उसमें जो एक्सपेंडिचर होता है उनका उसको सब्सट्रैक्ट किया जाता है तो उनका जो नेट इनकम बचता है उसको नेट प्रॉफिट या नेट इनकम बोला जाता है। इसको थोड़ा और डिटेल में समझने के लिए हम एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करेंगे। सपोज एक कंपनी है जिनका बिजनेस है गेहूं से आटा बनाकर बेचने की, और उन्होंने एक साल में सपोज दस हज़ार पैकेट्स जो है आटा का उन्होंने बेचा है और एक जो बोरी है आटे की उसकी कीमत है तीन सौ रुपये। तो इस तरह से जो टोटल उनका प्राइस जो उन्होंने बेचा माल उसका हो जाएगा three hundred into ten thousand equal to thirty lakhs rupees. एक साल में उनका जो पैसा आया उसको रेवेन्यू बोला जाता है। अब हम समझने की कोशिश कर रहे हैं ग्रॉस प्रॉफिट के बारे में। तो जिस तरह से अभी कंपनी ने आटा बनाकर बेचा तो उस आटा को बनाने के लिए उसको कुछ रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़ी होगी और इस केस में उनका रॉ मटेरियल क्या है, उनका रॉ मटेरियल था गेहूँ। तो उन्होंने ये जो आटा बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल यूज़ किया है उसको ख़रीदने के लिए सपोज़ दस लाख रुपए खर्च किए। तो जो उनका रेवेन्यू था उसमें से इस जो कॉस्ट ऑफ गुड है उसको सब्ट्रैक्ट कर दोगे, घटा दोगे तो आपको जो अमाउंट मिलेगा वो मिलेगा आपको ग्रॉस प्रॉफिट या फिर ग्रॉस इनकम। जब ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस इनकम से ऑपरेशनल जो एक्सपेंसेस होते हैं उसको सब्ट्रैक्ट कर दिया जाता है तो जो अमाउंट निकल के आता है उसको बोला जाता है ऑपरेशनल प्रॉफिट। तो यहाँ पर हम समझने की कोशिश करेंगे जो ऑपरेशनल एक्सपेंसेस है या एक्सपेंडिचर है वो क्या होते हैं। तो किसी भी जो प्रोडक्ट यहाँ पे जो हम आटा बना रहे हैं तो उसको बनाने के लिए कुछ वर्कर्स लगे होंगे, फैक्ट्री लगी होगी, तो फैक्ट्री किसी लैंड पे बनी हुई होगी तो हो सकता है उसका रेंट पे करना पड़ता होगा, तो वो एक तरह से ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर हो गया। और वहाँ पे जो उनको बनाने के लिए जो सैलरी दी जा रही है उन वर्कर्स को, वो भी इसी ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर के अंदर आ जाएगा। हम समझने की कोशिश करते हैं कि नेट प्रॉफिट या फिर नेट इनकम क्या होता है। तो जो हमारा ऑपरेशनल प्रॉफिट या ऑपरेशनल इनकम निकला उसमें से अगर जो कंपनी गवर्नमेंट को टैक्स दे रही है उसको माइनस कर दिया जाए, और अगर कंपनी ने लोन लेके रखा है उस लोन में जो इंटरेस्ट देना पड़ रहा है वो माइनस कर दिया जाए, और उसके अलावा कंपनी के कुछ और भी खर्चे हैं उसको भी माइनस कर दिया जाए, तो उसके बाद जो वैल्यू बचेगा प्रॉफिट का वो एक्चुअली प्रॉफिट जो होगा नेट प्रॉफिट या फिर नेट इनकम कहलाता है।
किसी भी कंपनी का जो financial statement होता है उसमें नेक्स्ट जो पार्ट होता है वो है balance sheet. तो balance sheet एक्चुअली क्या होता है, ये एक्चुअली आपको बताता है कंपनी के नेटवर्थ के बारे में। कंपनी के जो एसेट्स होते हैं उसमें से उनके जो लाइबिलिटीज़ होते हैं उसको सब्ट्रैक्ट कर दिया जाता है, तो जो वैल्यू निकल के आता है वो कंपनी का नेटवर्थ होता है। किसी भी कंपनी के balance sheet को एक्चुअली थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया जा सकता है। पहला असेट्स, दूसरा लाइबिलिटीज़ और तीसरा इक्विटीज़। तो सबसे पहले हम एसेट्स के बारे में देखेंगे कि एसेट्स क्या होते हैं। किसी भी कंपनी के असेट्स को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, करंट असेट्स और नॉन करंट असेट्स। तो जो करंट असेट्स है उसमें ऐसे चीज़ें आती है जो कंपनी ओन करती है और वो जो उनके जो balance sheet होगा उसको सिर्फ इसी फाइनेंशियल ईयर में रखा जाएगा, नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर ऑनवर्ड्स वो उस balance sheet में नहीं होंगे। तो ऐसे चीज़ें क्या हो सकती हैं, वो हो सकती है कैश, जो कंपनी के पास कैश होगा वो होगा करंट एसेट में आएगा। दूसरा हो सकता है अकाउंट रिसीवेबल्स, यानी कि किसी कस्टमर ने अगर पैसे उधार पे लिए है कुछ सामान और उन्होंने चेक दिया है कंपनी को, तो जब भी वो कंपनी उस चेक को लिक्विडेट करेगी तो जो पैसा आएगा वो भी करंट एसेट्स के अंदर ही आएगा। नेक्स्ट हो सकता है कि कंपनी के पास कुछ सामान बना हुआ है लेकिन वो अभी बिका नहीं है, तो वो भी उसके एसेट्स के अंदर आएगा और वो आएगा करंट एसेट्स के अंदर। इसी तरह से कुछ कंपनी ने सामान बनाने के लिए सामान एक्स्ट्रा खरीद के रखा होगा या फिर प्रीपेड कुछ सामान को करके रखा होगा जो उनके सामान अभी पास आया नहीं है, तो वो भी करंट एसेट्स के अंदर आ जाएंगे। फिर दूसरा है नॉन करंट असेट्स। तो नॉन करंट असेट्स में ऐसे एसेट्स जो कंपनी ओन तो करती है लेकिन वो इसी सिर्फ फाइनेंशियल ईयर में नहीं रह के वो आगे भी इनके साथ रहेगा। तो उस वाली स्थिति में क्या-क्या चीज़ें होंगी, उसमें हो सकता है कंपनी का जो लैंड है जिसमें फैक्ट्री बनी हुई है, तो वो जो लैंड है उस कंपनी का नॉन करंट असेट्स हो गया। इसी तरह से जो फैक्ट्री है वो भी कंपनी का एसेट्स है और क्योंकि ये हर साल उनके balance sheet में रहेगा तो ये नॉन करंट एसेट्स हो गया। और तीसरा हो सकता है इक्विपमेंट्स या फिर जो फैक्ट्री के अंदर जो यूज़ करने वाले जो मशीन्स है वो भी इनके एसेट्स ही हैं और वो हर साल इनके साथ रहेंगे, इसलिए उनको हम बोल सकते हैं कि नॉन करंट एसेट है उनका। जो balance sheet है उसका जो नेक्स्ट कंपोनेंट है वो है लाइबिलिटीज़ या फिर जो ऑब्लिगेशंस होते हैं कंपनीज़ के। तो इसको भी दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है, करंट लाइबिलिटीज़ और non current liabilities. Current liabilities के अंदर कंपनीज़ को ऐसे अमाउंट जो पे करने हैं इसी साल के अंदर करने हैं वो सारे ऑब्लिगेशंस आते हैं। तो पहला हो सकता है कि अकाउंट पेएबल्स, यानी कि उन्होंने जो सामान खरीदा है उधार, उधार में और जो जिसको इनको चुकाना है इसी साल में वो इसके अंदर आ जाएगा। नेक्स्ट आ सकता है पोस्ट पेड बिल्स, उन्होंने कुछ कनेक्शंस वगैरह इंटरनेट जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी या फिर ऐसा कुछ कनेक्शन लेके रखा है जिसका पेमेंट वो एक साल या एक क्वार्टर के बाद करते हैं तो वो सारे इनके लाइबिलिटीज़ के अंदर आ जाएंगे। अगर कंपनी टैक्स पे करती है गवर्नमेंट को तो वो भी इसी के अंडर आ जाएगा, करंट जो लाइबिलिटीज़ है। और नेक्स्ट नॉन करंट लाइबिलिटीज़, तो नॉन लाइबिलिटीज़ में क्या आएगा, जो भी कंपनी के लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ है, यानी कि इस साल में जो पे करना है उसके अलावा भी पे करना है, ऐसे वाले जो उनके खर्च है तो वैसे वाले में हो जाएंगे। जो अगर कंपनी ने लोन लेके रखा है और उसको कुछ इंटरेस्ट पे करती है, लॉन्ग टर्म जो इंटरेस्ट पे करना है वो इस अमाउंट में, इस वैल्यू में आ जाएगा। balance sheet का जो नेक्स्ट कंपोनेंट है वो है इक्विटीज़। तो जब भी कोई कंपनी अगर पब्लिकली ट्रेडेड लिस्टेड होती है तो उसका जो कुछ पार्ट होता है शेयर का वो अपने पास रखती है प्रमोटर्स, और कुछ थर्टी या फोर्टी परसेंट मार्केट पब्लिकली वो रिलीज़ करती है और पब्लिक से फंड रेज करती है। तो जो पैसा उनको पब्लिकली जो शेयर बेच के मिलता है वो अमाउंट प्लस जो उनके पास प्रमोटर्स के पास शेयर्स बचे रहते हैं उसका वैल्यू जो होता है वो इक्विटी के अंदर आता है। इसमें एक और पार्ट जुड़ा हुआ रहता है, जब भी कोई कंपनी अपने प्रॉफिट जनरेट करती है और कुछ हिस्सा उसको रिजर्व के रूप में रखती है तो वो रिजर्व वाला पैसा भी इस इक्विटी के अंदर आता है। तो फिर कंपनी का जो नेटवर्थ है वो क्या हुआ? वो हुआ अगर कंपनी के एसेट्स में से अगर उसका जो लाइबिलिटीज़ है पूरा सब्ट्रैक्ट कर दिया जाए, घटा दिया जाए, और जो नंबर्स आएंगे वो कंपनी का होगा नेटवर्थ। किसी भी कंपनी के financial statement का जो थर्ड सेक्शन होता है वो होता है कैश फ्लो का। तो कैश फ्लो का मतलब होता है कि किसी भी कंपनी के पास कितना कैश आ रहा है और कितना कैश कंपनी को खर्च करना पड़ रहा है, और जो नेट उनके पास बच रहा है रिजर्व के रूप में, जिसको वो हो सकता है डिविडेंड देने के लिए यूज़ कर रहे हैं और उनके पास कुछ रिजर्व और सरप्लस के रूप में रख रहे हैं, वो पार्ट कितना अच्छा है। अब हम थोड़ा डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे कि किसी कंपनी के पास जो कैश आता है वो कितने तरीक़ों से या कैसे आता है। तो एक तरीका हो सकता है कंपनी का जो ऑपरेशनल एक्टिविटी है, जैसे कि उनका जो प्रोडक्ट बनता है या फिर जो सर्विसेज जनरेट होते हैं उसको बेच के जो पैसा आता है वो उनका एक तरीका हो सकता है कैश आने का। दूसरा तरीका हो सकता है इन्वेस्टमेंट के थ्रू। अगर कंपनी ने अपने कुछ सरप्लस या पैसों को कहीं फिक्स डिपॉजिट या कहीं पे लगा के रखा है तो उससे जो इंटरेस्ट उनको आएगा वो भी उनका एक कैश आने का जरिया हो सकता है। नेक्स्ट जो तरीका हो सकता है कंपनी को कैश आने का वो हो सकता है उनको इस फॉर्म में कि कंपनी को लोन लेना पड़ा है अपने बिजनेस को एक्सपैंड करने के लिए, उनको उसके उस वाले केस में भी कुछ कैश आता है जो कैश फ्लो के अंदर ही आता है।
तो किसी भी कंपनी का कितना कैश फ्लो होना चाहिए कि उस कंपनी को हम अच्छा बोल सकते हैं। किसी भी कंपनी के कैश फ्लो में हर साल अगर बढ़ोतरी हो रही है तो वो कंपनी अच्छी समझी जा सकती है। इसको समझने के लिए हम समझ सकते हैं कि किसी कोई एक इंडिविजुअल है सपोज़, और उसकी इनकम का जो स्रोत है या फिर इनकम का जो सोर्स है वो सैलरी है। उस सैलरी से हर साल वो या हर महीने उसको खर्च करता है रेंट के रूप में, अपने घर चलाने के लिए, खाना के रूप में, स्कूल या बच्चों के जो फीस होते हैं उसके लिए, इंटरटेनमेंट के लिए, और इस तरह से कुछ पैसे वो अपने इन्वेस्टमेंट के लिए भी बचाता है। तो जो पैसा उनका कैश इनकम हो रहा था वो इनफ्लो हुआ, और जो कैश जो एक्सपेंड हो रहे थे, स्पेंड हो रहे थे वो उनका कैश फ्लो आउट हुआ, और जो नेट उनका सेविंग हो रहा है उसको आप समझ सकते हो कि जो एक्चुअली जितना सेव कर पाएंगे तो उस हिसाब से वो उतने ही स्ट्रांग होंगे। और हर साल अगर उस एम्प्लॉय का कुछ सैलरी बढ़ता है तो इसलिए जो सेविंग का उनका तरीका है या सेविंग का जो अमाउंट है हर साल कुछ ना कुछ बढ़ना चाहिए। तो इसी तरह से किसी भी कंपनी का अगर रिजर्व रिजर्व जो पैसा होता है वो हर साल अगर बढ़ रहा है और या फिर कैश फ्लो जो नेट कैश फ्लो जो है वो अगर बढ़ रहा है तो वो कंपनी अच्छी है, उसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया जा सकता है। होप कि आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के बारे में समझ में आ गया हो कि कैसे incom statement देखते हैं, कैसे balance sheet देखते हैं और कैसे जो कैश फ्लो है उसको देखते हैं। तो आप जो इजीली अवेलेबल वेबसाइट्स है जैसे कि Screeners डॉट इन या फिर moneycontrol डॉट कॉम, वहाँ से आप किसी भी कंपनी का ये जो financial statement है उसको ओपन करके उसका एनालिसिस कर सकते हो और खुद से डिसीजन ले सकते हो कि वैसे शेयर को अपने पोर्टफोलियो में रखा जाए कि नहीं रखा जाए, ये लॉन्ग रन में आपको प्रॉफिट देगा कि नहीं देगा। ये सारा डिसीजन आप खुद से ले सकते हो और अपना एक स्ट्रॉन्ग पोर्टफोलियो, एक प्रॉफिटेबल पोर्टफोलियो बना सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब पर ज़रूर क्लिक करें। Thank you, धन्यवाद।